नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, आज सर्वोच्च न्यायालय ने एक ऐतिहासिक फैसला दिया है और वो ऐतिहासिक फैसला हमारे जनप्रतिनिधियों के द्वारा, नेताओं के द्वारा और जिन्हें आप चुनते हैं उनके द्वारा, हम कुछ भी करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता। दरअसल इस प्रवृत्ति पर एक बहुत गहरा चोट पहुंचाने वाला फैसला है। आमतौर पर आप देखते होंगे कि जैसे ही चुनाव जीतते ही, सर्टिफिकेट मिलते ही और शपथ लेते ही माननीय बनने का एक ऐसा भूत सवार हो जाता है कि इस माननीय बनने के चक्कर में तमाम तरह की कानूनी प्रक्रियाओं, तमाम तरह की संवैधानिक मर्यादाओं, उन सबको एक साथ रौंदते हुए चलने का जो गुरूर पैदा होता है, उस गुरूर के ऊपर सर्वोच्च न्यायालय ने आज जितनी अहम चोट पहुंचाई है वो दरअसल काफी पहले पहुंचा दी जानी चाहिए थी। आपने देखा होगा, note for vote, cash for vote, सवाल पूछने के बदले पैसा लेना, स्टिंग ऑपरेशन भी आपने देखा होगा जब सोमनाथ चटर्जी लोकसभा अध्यक्ष थे और उस दौर में 11 सांसदों की सदस्यता को खत्म किया गया था। इस सवाल पूछने के बदले पैसे लेने का एक कथित मामला सामने आया था। पूरे देश ने यह भी देखा कि उन्नीस सौ तिरानवे में नरसिम्हा राव की सरकार बचाने के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा के 4 सांसदों को कथित तौर पर रिश्वत दी गई और उस रिश्वत की रकम को पंजाब नेशनल बैंक में बताया जाता है कि जमा भी किया गया था। और फिर वो मामला ट्रायल कोर्ट से तो सजा दी गई उस मामले में, लेकिन Supreme Court जाने के बाद संविधान का अनुच्छेद 105(2 और एक सौ चौरानवे दो का हवाला देते हुए सबको बरी कर दिया गया। अभी 105(2 और एक सौ चौरानवे दो क्या है? तो दरअसल 105(2 और एक सौ चौरानवे दो संसद और विधानमंडल में सदस्यों के ऊपर कई सारे बंदिशों से सदस्यों को मुक्ति दिलाने का एक संवैधानिक औजार है। 105(2 ये कहता है कि सदन में उठाए गए किसी सवाल के लिए किसी भी न्यायालय में किसी को भी दंडित नहीं किया जा सकता, भले ही उसमें कोई आरोप लग जाए। और इसी का हवाला देते हुए चाहे कैश फॉर वोट का 2008 का मामला हो या 26 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे का नरसिम्हा राव सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का मामला हो, दोनों में जो भी आरोपी थे वो बच गए थे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि ये मामला दरअसल जो सामने आया वो झारखंड से ही सीता सोरेन एक विधायक के द्वारा राज्यसभा चुनाव में वोट के लिए कथित तौर पर पैसे लिए जाने के मामले के बाद आया। और अब साफ दिखाई दे रहा है कि आने वाले समय में या अभी हाल के दिनों में जो घटना हुई है, चाहे वो घटना शिमला में अभिषेक मनु सिंघवी की हार से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो मामला लखनऊ में समाजवादी पार्टी के पास रिक्विजिट नंबर रहते हुए भी तीसरे कैंडिडेट की हार से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो मामला अहमद पटेल की लगभग हो चुकी हार, जिसे चुनाव आयोग ने अपने द्वारा किसी भी तरह से दलीलों के आगे झुकते हुए दो वोटों को रद्द करके जो वहां पर फैसला दिया, और कई अन्य राज्यों में जो क्रॉस वोटिंग आप देखते हैं, सवाल पूछने के बदले पाला बदलने के लिए जो कथित तौर पर कैश की बातें की जाती है, पैसे के कथित लेन देन की बात की जाती है, दूसरी सुविधाओं के लेन देन की बातें की जाती है, उन सब पर लगाम लगाने वाला फैसला है। आमतौर पर सांसदों को दो तरह की इम्यूनिटी प्राप्त होती है, दो तरह के मामलों से छूट। इस पहला पहला कि सदन के अंदर, चाहे वो संसद के दोनों सदन हो या विधानमंडल के दोनों सदन हो, सदन के अंदर कही गई किसी बात के लिए किसी न्यायालय में उन्हें घसीटा नहीं जा सकता। यहां तक तो बात सही है, क्योंकि संसद में तमाम तरह के आरोप प्रत्यारोप, छींटाकशी और तमाम तरह के महत्वपूर्ण डिस्कशंस होते हैं जिस पर कई लोगों की भावनाएं आहत हो सकती है, और आजकल तो भावना आहत गैंग ही चलता है। खैर, तो एक संसद के अंदर अपनी बात को लेकर किसी भी सांसद के ऊपर कभी भी किसी न्यायालय में कोई मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। और दूसरा मामला यह था कि संसद के अंदर किसी की एक्टिविटी को लेकर, भले ही उसके पीछे पीछे कोई इमोरल एक्टिविटी हो, अनैतिक गतिविधि हो, जो पैसे के लेन देन, प्रॉपर्टी के लेन देन या किसी भी तरह के संवैधानिक दायित्व जो संसद के अंदर पूरे होते हैं, उसको लेकर एक मामला था कि इसके लिए भी नहीं घसीटा जा सकता। और इसी मामले का, इसी छूट का फायदा उठाकर जेएमएम ब्राइबरी केस के चारों सांसद बचे, और इसी का फायदा उठाकर कैश फॉर वोट मामले में महावीर भगोरा, फग्गन सिंह कुलस्ते और अशोक अर्गल जैसे नेता भी बचे और दूसरे लोग भी बचे। तो सवाल उठता है कि न्यायालय को अभी साफ दिखाई देने लगा था कि संविधान के अंदर दिए गए अधिकार, संविधान के अंदर जो सांसदों को मिले हुए अधिकार थे, कि वो भय रहित होकर, किसी भी प्रकार के पक्षपात से रहित होकर अपने सवालों को कर सके, देश के समक्ष महत्वपूर्ण मुद्दों को उठा सके, समाज के विभिन्न वर्गों के छोटे से छोटे तबके के, छोटे से छोटे डिप्राइव्ड यानी वंचित तबके के सवालों को लेकर बेहद निर्भीकता के साथ संसद में बहस हो सके, इसके लिए छूट दी गई थी। ये छूट इसके लिए कतई नहीं दी गई थी कि आप किसी और पार्टी के विधायक हैं और क्रॉस वोटिंग कहीं और जाकर कर दे कि राज्यसभा या राष्ट्रपति के चुनाव में कोई पार्टी व्हिप नहीं चलता, और उसके बदले में कुछ कुछ कथित सेवाएं भी उन्हें मिल जाए। आपने देखा होगा विधायक पाला बदल करते हैं तो कहीं कहीं मंत्री पद दिया जाता है, तो कहीं बोर्ड और निगम का अध्यक्ष बनाया जाता है, कहीं किसी और तरीके से उपकृत किया जाता है, और कहीं तो कहा जाता है, कुछ लोग तो ऐसे भी बताते हैं, कुछ राजनेता ऐसे भी हैं जो निजी बातचीत में, अब तो दिवंगत हो गए बहुत लोग, जो ये कहते हैं कि एक दौर में सरकार बचाने के लिए पेट्रोल पंप और गैस एजेंसी भी सांसद के परिजनों को दी जाती थी, तो वो भी दौर इस देश में रहा है। तो इस परिस्थिति में आज जो फैसला दिया गया, इस फैसले के बाद क्या अब आज की तारीख में निशिकांत दुबे जो आरोप लगा रहे थे महुआ मोइत्रा के ऊपर, justice chandrachud की अदालत ने जो फैसले दिए, उसके जो महत्वपूर्ण बिंदु तय हुए, उससे साफ-साफ तय होता है कि निशिकांत दुबे ने जो आरोप महुआ मोइत्रा के ऊपर लगाए, वो आरोप कि उन्होंने किसी खास कॉरपोरेट घराने, किसी खास बिल्डर के कहने पर कथित तौर पर अडानी के खिलाफ संसद में सवाल पूछे। अब सवाल ये उठता है कि यदि महुआ मोइत्रा पर आरोप साबित हो जाए तो क्या अडानी के बचाव में निशिकांत दुबे खड़े हो गए? इसको लेकर भी मुकदमा चलेगा कि आखिर निशिकांत दुबे कौन होते हैं अडानी के बचाव में खड़े होने के लिए। ये सारे मामले अब संसद के सामने आएंगे और आने वाले वक्त में एक तरफ जहां क्रॉस वोटिंग पर लगाम लगने की उम्मीद है, क्योंकि Supreme Court ने साफ-साफ कहा है, सांसद जो एक बहाना बनाते थे क्रॉस वोटिंग के मुद्दे पर कि वो संसद के अंदर या विधानमंडल के अंदर की गतिविधि नहीं है, वो वोटिंग तो सदन के बाहर बैलेट बॉक्स के माध्यम से होती है, वो प्रिफरेंशियल वोटिंग होती है, यानी प्रथम वरीयता, द्वितीय वरीयता, इस तरह से वोटिंग होती है, तो उसके लिए मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। लेकिन अब साफ हो गया कि Supreme Court ने जिस प्रकार से संविधान पीठ ने जो आदेश दिया, उसने साफ-साफ कह दिया, सात मेंबर की संविधान पीठ थी, ध्यान रखिए सात मेंबर थे, क्योंकि इसके पहले इस मुद्दे पर जो संविधान पीठ बनी थी जिसने इस मामले को जस्टिफाई किया था, डिफेंड किया था, वो पांच मेंबर की थी। अब चूंकि उसकी समीक्षा की जरूरत थी तो सात मेंबर की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनी उसने यह साफ कर दिया, आज justice chandrachud की अध्यक्षता वाली बेंच ने साफ कर दिया कि इस तरह की किसी भी एक्टिविटी में कोई भी सांसद या विधायक, विधान पार्षद अगर पकड़ा जाएगा तो उसे आम आदमी के खिलाफ जिस प्रकार से घूस लेने, रिश्वत लेने का मामला चलता है, वैसा ही मामला किसी सांसद के ऊपर भी चल सकता है, चलाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो आने वाले वक्त में कॉरपोरेट और सत्ता के नेक्सस के बीच जिस प्रकार से ये देश झूलता रहा है, इस देश का मध्य वर्ग और गरीब वर्ग जो जूझता रहा है, उस पर भी एक चोट पहुंचने की संभावना है कि जब किसी के कहने पर सवाल पूछना गलत है तो क्या किसी के कहने पर किसी के पक्ष में नीतियां बनाना, क्या ये कैसे, ये कैसे सही हो सकता है? आपने देखा होगा एक बड़े कॉरपोरेट घराने की के घर में शादी से संबंधित फंक्शन, निजी समारोह जामनगर में चल रहा था और जामनगर में डिफेंस का एयरपोर्ट है, लिमिटेड सिविलियन उड़ान की परमिशन है। उस जामनगर के एयरपोर्ट को एक कॉरपोरेट घराने के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए, उसके घर पर होने वाली प्री मैरिज सेरेमनी को ध्यान में रखते हुए दस दिनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का टैग दिया गया ताकि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान वहां उतर सके, ताकि दुनिया भर के जो कलाकार और कॉरपोरेट्स के लोग आ रहे हैं वो सीधे जामनगर पहुंच सके। क्या मौजूदा दौर में इसे सत्ता और कॉरपोरेट के नेक्सस का आधार इस जजमेंट के बाद नहीं माना जा सकता कि आखिर किसके कहने पर दिया गया। इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला तेरह तारीख तक हम सबके सामने होगा कि किसने किसको कितना पैसा दिया, कौन था जिसने अपने नाम पर पैसा दिया और कौन था जिसने दूसरे के नाम पर भी पैसा लगाया तो किसने लगाया। ये सारी बातें माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से ही, justice dy chandrachud के आ-, की पीठ के आदेश से ही तेरह मार्च तक इस पूरे देश के सामने होगा, हमारे आपके सबके सामने होगा। तो आज की तारीख में साफ दिखाई देता है कि संविधान पीठ जब हर मामले पर ही बनाने की नौबत आ रही है और इन जनप्रतिनिधियों के सरकार के क्रियाकलाप की वजह से सत्ता में बैठे हुए लोग चाहे किसी पार्टी के हों, उनके क्रियाकलाप की वजह से जब संविधान पीठ बनने की नौबत आ रही हो तो संविधान पीठ के फैसले स्वाभाविक है कि सरकार के और सरकार के उस तथाकथित अनैतिक कार्यों के, सत्ता में बैठे हुए लोगों के अनैतिक कार्यों के ऊपर गहरी चोट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इसको साफ-साफ इसी तौर पर देखा जाना चाहिए जिस तौर पर लोकतंत्र में शुद्धिकरण की प्रक्रिया को आमतौर पर देखा जाता रहा है। हालिया दिनों में खासकर नरेंद्र मोदी सरकार के दौर में आप देखें तो यह बात दावे के साथ कही जा सकती है कि जितनी संविधान पीठ का गठन नरेंद्र मोदी सरकार के समय में Supreme Court को करना पड़ा, उसके आधी संविधान पीठ का गठन भी इस देश में किसी प्रधानमंत्री के कार्यकाल में सर्वोच्च न्यायालय को नहीं करना पड़ा। आप देखते चलिए, दिल्ली की, दिल्ली सरकार के अधिकारों पर दो बार संविधान पीठ, कश्मीर में धारा 370 के ऊपर संविधान पीठ, राइट टू प्राइवेसी के ऊपर संविधान पीठ, इलेक्टोरल बॉन्ड के ऊपर संविधान पीठ, उसके बाद सांसदों के ऊपर नोट फॉर वोट के कथित मामले के ऊपर संविधान पीठ। मतलब ये तो चार पांच उदाहरण मैंने दिए, ऐसे कम से कम दो दर्जन से ज्यादा संविधान पीठ आपको देखने को मिल सकते हैं जो इस सरकार के दरमियान। महाराष्ट्र के मुद्दे पर संविधान पीठ भी आपने देखी कि महाराष्ट्र में एनजेएसी के मुद्दे पर संविधान पीठ, कितनी गिनती संविधान पीठ की आपको दिखाए। एक बात तो साफ जाहिर हो जाती है कि संविधान पीठ जब संविधान पीठ को Supreme Court बनाता है तो आमतौर पर कॉन्स्टिट्यूशनल कॉम्प्लेक्सिटी कहीं होती है, संविधान के प्रावधानों को समझने में कहीं दिक्कत होती है, या कहीं नागरिक स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ विषय जैसे केशवानंद भारती के मठ के विवाद से पैदा हुआ था, जैसे शाहबानों के केस से पैदा हुआ था, इस तरह से जब विषय पैदा होते हैं जिसमें कहीं ना कहीं इस संविधान के द्वारा, भारत में उपलब्ध कानूनों के द्वारा कोई स्पष्ट दिशा निर्देश का अभाव होता है, आमतौर पर वहां बनानी पड़ती थी। लेकिन आज के दौर में आप देखें या तो सत्ता में बैठे हुए लोग कुछ कर रहे हैं जिस वजह से संविधान पीठ की नौबत आ रही है, या फिर हमारे जनप्रतिनिधि वो सत्ता में हो या ना हो उनकी कारगुजारियों की वजह से आ रही है। आखिर लोकतंत्र का यह संक्रमण काल Supreme Court भी लंबे समय से देख रहा था। पूरे देश ने देखा कि चार्टर्ड प्लेन की पूरी खेप एक बैटरी रिक्शा की तरह गुवाहाटी एयरपोर्ट पर उतर रही थी। तकरीबन डेढ़ साल पहले की ही बात है, डेढ़ पौने दो साल पहले की। और किस प्रकार से महाराष्ट्र में सरकार को गिराने का षड्यंत्र गुवाहाटी से रचा गया और महाराष्ट्र में राजभवन का दुरुपयोग करके एक सरकार को गिराया गया। यह बात सर्वोच्च न्यायालय ने कही। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि यदि उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा नहीं दिया होता तो हम बहाल कर देते, लेकिन कैश फॉर वोट का मामला दरअसल इस देश में जनता के साथ सबसे बड़ा विश्वासघात है। आप अपने जनप्रतिनिधियों को अपने हक में सवाल उठाने के लिए चुनते हैं, आप अपने जनप्रतिनिधियों को अपने पार्टी लाइन पर राज्यसभा चुनाव में वोट डालने के लिए आपके उच्च सदन के प्रतिनिधि उन्हें चुनने के लिए चुनते हैं। लेकिन आज की तारीख में होता क्या है? आज की तारीख में यही होता है कि किसी को किसी चीज का लालच दिया जाता है, चाहे वो पैसे का हो या कोई और हो, और फिर उसके वोट अपने पक्ष में ट्रांसफर करा लिए जाते हैं। एक नया दौर भी आपने देखा, भारत रत्न देकर अलायंस पार्टनर को जमा किया गया, कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिया गया, हालांकि वो डिजर्व करते थे। जितने लोगों को दिया गया उन्हें भारत रत्न देने पर सवाल नहीं है, बल्कि भारत रत्न देने के पहले जिस तरह से चुनावी साल में गठबंधन बनाने के लिए भारत रत्न को भी कहीं ना कहीं शर्मसार करने, इस देश के सर्वोच्च सम्मान के साथ, उसकी शुचिता के साथ उसको कसौटी पर लाने की जो कोशिश की गई, वो बेहद शर्मसार करने वाली घटना लोकतंत्र के लिए है। आने वाले वक्त में भारत रत्न के पैरामीटर्स को तय करने के लिए भी यदि सर्वोच्च न्यायालय को कोई संविधान पीठ या कोई ऑर्डिनरी पीठ बनानी पड़ जाए तो आश्चर्य मत कीजिएगा। आपके जनप्रतिनिधि, हमारे जनप्रतिनिधि, हम सब के वोट से चुने गए जनप्रतिनिधि पैसों पर, पेट्रोल पंप गैस एजेंसी पर, ठेकेदारी पर और तमाम तरह के दूसरे लालच पर, सीबीआई ईडी के डर से, जेल जाने के डर से अलग-अलग मौकों पर बिकते रहे। किसी को नोटिस मिला ईडी का, वो एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी के वॉशिंग मशीन में चला गया। किसी को कुछ मिला, किसी के ऊपर सत्तर हजार करोड़ के घोटाले का आरोप लगा, वो व्यक्ति फिर सत्ताधारी दल के साथ हो गया और वो डिप्टी सीएम भी बन गया, और अब उसके खिलाफ एक आध मामले में क्लोजर रिपोर्ट भी आ रही है। ये इस देश में सत्ता और सत्ता के साथ साथ सत्ता कॉरपोरेट के नेक्सस को, जिसमें आम आदमी पिसता रहे, मध्यम वर्ग पिसता रहे और उसको चुनावी हिंदुत्व की चाशनी में हमेशा के लिए किसी भी प्रकार से जलेबी की तरह डुबो कर रखा जाए और आम आदमी को जलेबी की तरह ही पकने के लिए छोड़ दिया जाए, उस हिंदुत्व की चाशनी में इसको इस तरह से करने का जो मुकम्मल इंतजाम मौजूदा दौर में सत्ता और व्यवस्था के द्वारा, हमारे आपके द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधियों के कुछ हिस्से के द्वारा किया जाता है, आज के Supreme Court के सात जजों की संविधान पीठ ने जो फैसला दिया एक बहुत गहरी चोट करने वाला है। वरना आप सोच नहीं सकते थे कि संजय सेठ, उनकी पार्टी के वोट उतने नहीं थे कि उतने कैंडिडेट जा सके, आखिरी उम्मीदवार के तौर पर अं-, अंतिम समय में नॉमिनेशन कराया गया। और किस तरह का क्रॉस वोटिंग का खेल आपको देखने को मिला, ये आप उम्मीद लगा सकते हैं कि क्या हुआ होगा लखनऊ में। तो अब लखनऊ से लेकर शिमला तक जो हुआ, उस पूरे खेल पर मुंबई में जो 2022 में हुआ, गुवाहाटी मॉडल के तहत हुआ, उस पूरे खेल के ऊपर एक निर्णायक चोट आज की जजमेंट साबित हो सकती है। लोकतंत्र की सूचना के लिए एक बेहद जरूरी था, लेकिन देखते हैं क्या हमारे चुने हुए जनप्रतिनिधि, क्या हमारे सांसद विधायक आपके भरोसे को तोड़ने में क्या खुद को पीछे रखने के लिए अब भी तैयार हैं? क्या उनके अंदर लोकतंत्र की शर्मो हया अभी बची हुई है? आने वाला वक्त बताएगा। Supreme Court अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है जनता को भी कहीं ना कहीं इस तरह के दल बदलुओं को सबक सिखाने के लिए, इस तरह के नोट फॉर वोट पैसे लेकर सदन में और सदन के बाहर खेल करने वाले लोगों को सबक सिखाने की जरूरत है। देखते हैं आगे आगे क्या होता है। आज जो हुआ निश्चित तौर पर एक सुखद हवा के झोंके के जैसा है। नमस्कार।